हेलो फैमिली, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Munna kitchen में। आज हम आपके लिए लेके आए चिकन ऑमलेट की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। चिकन ऑमलेट बनाने के लिए सबसे पहले हम एक प्याज को ले लेंगे, उसे बारीक बारीक कट कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। प्याज को कट करने के बाद अब हम इसे एक बाउल में या तो ग्लास में ऐड कर लेंगे। साथ ही में अब हम एक मिर्ची ले लेंगे, इसे बारीक बारीक कट कर लेंगे। इसे हम सेम ग्लास में ऐड कर देंगे। अब हम थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे बारीक बारीक कट करके। साथ ही में अब हम यहाँ पे 100 ग्राम चिकन को ले लेंगे। इसे हमने अच्छी तरह से बॉईल कर लिया। अब हम इसे बारीक बारीक तोड़ लेंगे हाथों की सहायता से कुछ इस प्रकार से। अब हम चिकन को भी सेम ग्लास या बाउल में ऐड कर देंगे। अब हम ग्लास में एक अंडे को फोड़ लेंगे कुछ इस प्रकार से। इसी के साथ में अब हम एक और अंडे को भी ऐड कर देंगे। साथ ही में अब हम गैस पे तवे को रख देंगे। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। अब हम ग्लास में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने के बाद अब हम इसे चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से फेंट लेंगे कुछ इस प्रकार से। अच्छी तरह से फेंटने के बाद तेल गर्म हो चुका है। अब हम बैटर को तवे पे ऐड कर देंगे कुछ इस प्रकार से। साथ ही में अब हम गैस की आँच मीडियम कर लेंगे और इसे पकड़ की सहायता से हल्का सा घुमा लेंगे। लगभग एक मिनट अच्छी तरह से पकाने के बाद अब हम ऑमलेट को पलटी कर देंगे ताकि वो दोनों तरफ से अच्छे से पक जाए और आपको खाने में और भी मज़ा आए। एक मिनट पकाने के बाद अब हम इसे वापस से पलटी कर देंगे और लगभग 10-10 सेकंड के लिए और पकने देंगे। 10-10 सेकंड अच्छी तरह से पकाने के बाद आप देख सकते हैं आपका चिकन ऑमलेट बनकर अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। साथ ही में अब हम दो पाव ले लेंगे, उसे बीच में से कट कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। अब हम इसे तवे पे अच्छे से सेक लेंगे एक बार।
पाव को अच्छी तरह से सेकने के बाद अब हम इसे सेम प्लेट पे रख देंगे। तो इसी के साथ आप देख सकते हैं चिकन ऑमलेट बनके अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अगर रेसिपी पसंद आई रहेगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।